गनित के सूत्रों और नियमों में बीजिय व्यन्जकों का प्रयोग करना उदाहरन आज हम देखेंगे गनित के सूत्रों और नियमों यानी Formulas and Rules of Math में बीजिय व्यन्जकों यानी Algebraic Expressions के प्रयोग से संबंधित उदाहरन अब तक हमने गनितिय सूत्रों और नियमों के बारे में जाना इस वीडियो में हम उदाहरनों की मदद से इन्हें और अच्छे से समझेंगे उदाहरन एक यदि एक आयत का क्षेत्रफल 20 सेंटीमीटर वर्ग है और उसकी लंबाई 5 सेंटीमीटर है तो उसकी चोड़ाई कितनी होगी? आये इसे मिलकर हल करते हैं आयत के क्षेत्रफल का सूत्र होता है लंबाई गुना चोड़ाई अगर बीजिय व्यन्जक के माध्यम से लिखा जाए तो एक आयत का क्षेत्रफल होगा ल गुना बी जिसमें ल लंबाई और बी चोड़ाई को दर्शाता है हमें दिया गया है कि इस आयत का क्षेत्रफल 20 सेंटीमीटर वर्ग है और इसकी लंबाई 5 सेंटीमीटर है अब हम इन मानों को आयत के क्षेत्रफल के सूत्र में रखते हैं जैसा कि हमने अभी देखा कि आयत का क्षित्रफल होता है L गुणा B, अर्थात 20 बराबर 5 गुणा B होगा. अब हमें मिलेगा 20 बराबर 5B, अब हम दोनों पक्षों को 5 से भाग करेंगे 20 बटा 5 बराबर 5B बटा 5, जिससे हमें मिलेगा 4 बराबर B, अतह इस आयत की चोड़ाई 4 सेंटीमीटर होगी. आये अब संख्या प्रती रूप से संबण्धित एक उदारण देखें. दिये गए M की आकरती के बढ़ते क्रम को ध्यान से देखिए और उसे संख्या प्रती रूप में दर्शाएए. यहां M आकरती के दिये प्रतिरूप में पहली आकरती में 4 तीलियां है परन्तु हर बढ़ती आकरती से 3-3 तीलियां जोडि जा रही है जैसा कि हम देख सकते हैं कि पहले M में बागियों की तुलना में एक तीली ज्यादा है दिये गए M की आकृती के बढ़ते क्रम का संख्या प्रतिरूप बनाने के लिए हम माचिस की तीलिओं की संख्या को एक पद माने तो हम देख सकते हैं कि पहली आकृती में 4, दूसरी में 7, तीसरी में 10 और चौथी में 13 तीलिओं का प्रयोग हुआ है इन्हें हम निम्न प्रकार से भी तर्शा सकते हैं चार बराबर एक जमा तीन गुणा एक साथ बराबर एक जमा तीन गुणा दो दस बराबर एक जमा तीन गुणा तीन तेरह बराबर एक जमा तीन गुणा चार ऐसी ही N के स्थान के लिए व्यनजग होगा एक जमा तीन गुना N बराबर एक जमा तीन N यहाँ N, M की कुल आकरितियों की संख्या को दर्शाता है हम इस व्यन्जक की सहायता से M की N आकरितियों को बनाने के लिए आवश्यक कुल तीलियों की संख्या का पता लगा सकते हैं M आकरिती के इस प्रतिरूप का संख्या प्रतिरूप होगा 4, 7, 10, 13 इसी प्रकार एक जमा 3N जहां पहला पद 4, दूसरा पद 7, तीसरा पद 10, चौथा पद 13 है और इसी प्रकार एनवा पद होगा एक जमा 3N कई बार हम M की दो आकरितियां देखकर तीलियों की संख्या 4 जमा 3 के बजाए 4 जमा 4 समझ लेते हैं और इसी तरह बढ़ते क्रम में गलती करते रहते हैं जिससे हमारा गलत संख्या प्रतिरूप बन जाता है आज हमने देखे गनित के सूत्रों और नियमों में बीजिय व्यन जकों के प्रयोग से संबंधित उताहरन अगली वीडियो में हम इनसे संबंधित कुछ मित्या धारनाई देखेंगे धन्यवाद